हेलो दोस्तों, तो आज हम जानने वाले हैं कि how you can generate a blog content using OpenAI and save to Google Docs. तो होगा ये कि जब भी आप अपने YouTube चैनल पर कोई भी नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उस वीडियो के हिसाब से, उसके टाइटल के हिसाब से अपने आप एक ब्लॉग क्रिएट हो जाएगा OpenAI की मदद से। ओके, और फिर वो जो ब्लॉग होगा वो अपने आप सेव हो जाएगा आपके Google Docs पर एज अ डॉक्यूमेंट। अब आप इस ब्लॉग को, इस डॉक्यूमेंट को जिस भी तरीके से यूज़ करना चाहे कर सकते हैं, एज अ वीडियो डिस्क्रिप्शन कर सकते हैं या अपनी वेबसाइट पर अपलोड करने के लिए कर सकते हैं, राइट। इसके लिए हम YouTube को जोड़ेंगे पहले OpenAI के साथ, फिर OpenAI को जोड़ देंगे Google Docs के साथ, और ये सब करेंगे एक Automation सॉफ्टवेयर Pabbly Connect की मदद से। बेस्ट पार्ट ये है कि आप इस वीडियो को देखने के बाद बड़ी आसानी से ऐसा कर सकते हैं। तो चलिए इस प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपनी स्क्रीन पर।
तो सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र पर टाइप करना है pabbly dot com slash connect और फिर प्रेस कर दीजिएगा इंटर। ऐसा करने के बाद Pabbly Connect का ये लैंडिंग पेज हमारे सामने आता है। मेरा ऑलरेडी अकाउंट है इसलिए मैं करूँगा साइन इन। अगर आपका अकाउंट नहीं हो तो आप कीजिएगा साइन अप फॉर फ्री, क्योंकि इसके बाद आपको कुछ फ्री टास्क मिलते हैं जिसकी मदद से आप ये Automation बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए मैं करता हूँ साइन इन। अब ये कुछ ऐप्स हमारे सामने आती हैं जिसमें हमें जाना है Pabbly Connect पर और क्लिक करना है एक्सेस now पर। ऐसा करने के बाद Pabbly Connect का डैशबोर्ड हमारे सामने आएगा जिसमें हम जाएंगे क्रिएट वर्कफ्लो पर और अपने इस वर्कफ्लो को, अपने इस Automation को एक नाम देंगे। तो हम क्या चाहते हैं आज, हम चाहते हैं ऑटो जनरेट करना YouTube के टाइटल के हिसाब से ब्लॉग्स। तो मैं इसे नाम लिख देता हूँ auto generate blogs for YouTube videos. Okay, और उसके बाद क्लिक कर देंगे क्रिएट पर। ज़रूरी नहीं है कि आप भी यही टाइटल दें, आप अपने हिसाब से कुछ भी टाइटल दे सकते हैं। ऐसा करने के बाद Pabbly Connect की दो मोस्ट इंपॉर्टेंट विंडोज़ हमारे सामने आती हैं। पहली है ट्रिगर, दूसरी है एक्शन। हमारा ये जो Automation है वो इन दोनों पर ही बेस्ड होता है। बेसिकली हमें इनमें उन ऐप्स और फीचर्स को चूज़ करना है आज हम जिनका इस्तेमाल करने वाले हैं। ट्रिगर का मतलब होता है when this happens, यानी जब ऐसा हो, एंड एक्शन का मतलब होता है do this, तो ऐसा कर दो। अब कैसे होगा, कैसे करेंगे, चलिए करके ही देखते हैं। तो आज हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमारा जो भी YouTube टाइटल हो उसके ऊपर हमारे कुछ ब्लॉग्स क्रिएट हो जाएं और फिर हम उसे Google Docs में सेव कर लें। तो इसमें पहली स्टेप क्या है, पहली स्टेप है हमारे YouTube पे नई नए वीडियो का अपलोड होना। तो इसलिए जो हम पहली एप्लीकेशन चूज़ करेंगे भाई साहब वो होगी YouTube। ओके, तो YouTube को हमने यहाँ से चूज़ कर लिया। बारी है ट्रिगर इवेंट की। तो ट्रिगर इवेंट होता है वो इवेंट जिसके बाद हमारा ये ट्रिगर, हमारा ये Automation काम करने लगे। तो हमारा जो अभी ट्रिगर इवेंट होगा वो होगा new video in channel with video URL, क्योंकि अभी मैंने बताया जब भी नया वीडियो अपलोड हो तो हमारा ये Automation काम करने लगे। क्लिक करेंगे ऐड न्यू कनेक्शन पर, क्लिक करेंगे कनेक्ट विथ YouTube पर। जिस भी अकाउंट के YouTube से आप इसे जोड़ना चाहते हैं उसे चूज़ कर लीजिएगा। ओके, क्लिक कर दीजिएगा कंटिन्यू पर।
तो हमारा जो youtube होगा वो सक्सेसफुली कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect के साथ। जो आपके चैनल की आईडी हो, जो आपका चैनल हो, उसे चूज़ कर लीजिएगा। मेरा एक ही चैनल है। उसके बाद क्लिक करूँगा save and send test request पर। तो ऐसा करने से आप पाएंगे कि जो भी आपका लास्ट अपलोडेड वीडियो होगा उसकी डिटेल्स यहाँ पर आ जाती हैं। देखिए वीडियो यूआरएल आ जाता है, ओके, उसका नाम आ जाता है। जैसे जो मेरा लास्ट वीडियो था उसका नाम ये था, how to connect Microsoft Excel and Telegram application automatically. तो ये उसका टाइटल आ गया, नीचे उसका डिस्क्रिप्शन आ गया और बाकी सारी जितने भी डिटेल्स थी जैसे ऊपर यूआरएल मैंने बताया वो आ गई, राइट। यानी मुझे यहाँ पर जो ज़रूरी चीज़ थी वो थी youtube वीडियो का नाम, क्योंकि उस नाम के हिसाब से ही मैं, अ, उसका जो ब्लॉग होगा वो क्रिएट कर पाऊँगा। तो ये आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम उस कंटेंट को क्रिएट करेंगे। कंटेंट को क्रिएट करेंगे with the help of OpenAI. तो यहाँ से हम चूज़ करेंगे एप्लीकेशन OpenAI को। OpenAI को यहाँ से चूज़ कर लेते हैं। बारी है एक्शन इवेंट की, तो हम, अ, अ, कंटेंट को जनरेट करना चाहते हैं तो मैं चूज़ कर लेता हूँ जनरेट कंटेंट को और क्लिक कर देता हूँ कनेक्ट पर, जाऊँगा ऐड न्यू कनेक्शन पर। तो इसे कनेक्ट करने के लिए देखिए यहाँ पर लिखा है कि हमें टोकन डालना है और यहाँ पर लिखा है OpenAI uses API keys for authentication, kindly visit OpenAI API key page to get the API key. तो यानी हमें ये जो ब्लू हेडिंग है इस पर क्लिक करके हम वहाँ पर पहुँच जाएंगे। पर इसके पहले मैं आपको बता दूं मैंने ऑलरेडी लॉगिन कर लिया है तो मैं डायरेक्ट पहुंच जाऊंगा। इसलिए आप भी अगर आपने नहीं किया है तो पहले लॉगिन कर लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। तो देखिए हम ये एपीआई कीज़ के ऑप्शन में आ गए हैं। ये हमारी यहाँ पर, अ, की एक जनरेट है। अगर नहीं हो आपकी तो आप ये क्रिएट न्यू सीक्रेट की पर बड़ी आसानी से क्लिक करके अपनी एक सीक्रेट की जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद उसे कॉपी कर लीजिएगा और यहाँ पर Pabbly Connect में आकर पेस्ट कर दीजिएगा। क्लिक कीजिएगा सेव पर। ऐसा करने से OpenAI सक्सेसफुली कनेक्ट हो जाता है। अब मैं जो OpenAI है वो थोड़ा आपको दिखा देता हूँ कि ये कैसे काम करता है। तो इसके लिए हम जाएंगे प्लेग्राउंड पर। तो ये प्लेग्राउंड पे ही हम पूरा सब चीज़ करते हैं। तो देखिए अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, कोई भी प्रॉम्प्ट देना है, यानी कोई भी लाइन देनी है और उस हिसाब का कंटेंट अपने आप क्रिएट हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं लिखता हूँ write a tagline for school, okay, और क्लिक करता हूँ सबमिट पर, तो आप पाएंगे कि यहाँ पर अपने आप एक टैगलाइन आ जाती है, the best place to get an education, क्योंकि मैंने यही कमांड दी थी, यही मेरा प्रॉम्प्ट था। तो मेरे प्रॉम्प्ट के हिसाब से यहाँ पर चीज़ आ जाती है। और ज़रूरी नहीं है ये टैगलाइन ही हो, कुछ भी किसी भी प्रकार का कंटेंट हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं लिख दूँ write a short story on school, या चलो स्कूल के अलावा मैं स्कूल को भी चेंज कर देता हूँ कॉलेज, ओके, और क्लिक करता हूँ सबमिट पर।
तो देखिए आप पाएंगे कि यहाँ पर अपने आप एक शॉर्ट स्टोरी क्रिएट हो जाती है। The day finally arrived, it was the day of my college education, है ना। तो देखिए ये अपने आप एक शॉर्ट स्टोरी जो है क्रिएट हो गई है, क्योंकि मैंने यहाँ पर क्या प्रॉम्प्ट दिया, मैंने प्रॉम्प्ट दिया कि शॉर्ट स्टोरी बनाओ कॉलेज पर, राइट। तो इस तरीके से ये जो हमारा openai का प्लेग्राउंड है ये काम करता है। यहाँ पर मुझे प्रॉम्प्ट देना है, यहाँ पर मुझे लिखना है, उसके हिसाब से यहाँ पर कंटेंट क्रिएट हो जाएगा। अमेजिंग, राइट। अब इसमें कुछ सेटिंग्स हैं जो हम कर सकते हैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से। जैसे इसमें अलग-अलग मॉडल्स हैं। देखिए ये टेक्स्ट द विंची 2 है, ये जो है इसके लिए लिखा है कि it is the most capable model in GPT series, right. ऐसे ही दूसरा, जो है मॉडल वो है टेक्स्ट क्यूरी, इसके बारे में लिखा है very capable but faster and lower cost than text DaVinci, यानी इससे थोड़ा लोअर है। फिर ये मॉडल है, ये मॉडल है, तो ये 3 4 5 मॉडल हैं। जो भी मॉडल आप यूज़ करना चाहते हैं उसे चूज़ कर सकते हैं। मैं इसी को चूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इसके लिए लिखा है कैपेबल मॉडल है, मोस्ट कैपेबल, राइट। तो आप अपने हिसाब से मॉडल चूज़ कर सकते हैं। फिर है टेम्परेचर। तो देखिए टेम्परेचर जो है वो ये जो हमारा कंटेंट क्रिएट होगा उसकी रैंडमनेस को डिसाइड करता है। जैसे देखिए इंस्ट्रक्शन में लिखा है as the temperature approaches zero the model will become deterministic and repetitive. तो अगर मैं इस टेम्परेचर को ज़ीरो कर देता हूँ तो फिर वो लगभग सेम तरीके के टॉपिक पर सेम ही कंटेंट बनाएगा, राइट। पर अगर इसकी मैं रैंडमनेस बढ़ा देता हूँ तो फिर वो अलग-अलग प्रकार के कंटेंट बनाएगा, है ना। पर कई बार क्या होता है ज़्यादा रैंडमनेस में थोड़ी दिक्कत भी हो सकती है कि बहुत ज़्यादा अलग ना बना दे, तो इसलिए हम इसको थोड़ा मीडियम रख लेते हैं और मैं इसे पॉइंट सेवन रख लेता हूँ। आप अपने हिसाब से ट्रायल एंड टेस्ट करके अपने हिसाब से रख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर आ जाती है लेंथ। तो देखिए यहाँ से हम लेंथ डिसाइड कर सकते हैं कि हमारे ये कितने वर्ड्स का हो, है ना। तो फ़िलहाल मैं जो लेंथ है वो नाइन हंड्रेड थाउजेंड कर लेता हूँ, ठीक है। वन थाउजेंड एटीन मैंने कर ली। आप अपने हिसाब से लेंथ कर सकते हैं, उसके हिसाब से यहाँ पर कंटेंट क्रिएट होगा। फिर बारी है स्टॉप सीक्वेंसेस की। तो देखिए लिखा है up to four sequences where the API will stop generating further tokens, यानी हमारा जो स्टॉप सीक्वेंस होगा वो चार कैरेक्टर्स का हो सकता है और जब भी हम उसे लगाएंगे तो उसके बाद जो एपीआई है वो फर्दर टोकन जनरेट नहीं होगा। चलिए मैं करके ही बताता हूँ। तो मान लीजिए हम ये कोई भी चार कैरेक्टर्स का टोकन स्टॉप सीक्वेंस कर लेते हैं। तो ये मैंने कर लिया स्टॉप सीक्वेंस, क्लिक कर दिया ऐड पर, तो ये स्टॉप सीक्वेंस ऐड हो गया, है ना। और अब फिर और बाकी भी हैं, इसका हम अभी यूज़ करेंगे, मैं आपको बताऊंगा कैसे यूज़ करना है। बाकी देखिए टॉप पी है तो इसका इंस्ट्रक्शन लिखा है, फ्रीक्वेंसी पेनाल्टी, पेनाल्टी, ये बाकी सारी चीज़ों के इंस्ट्रक्शंस पढ़ के आप समझ सकते हैं और अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं, इसमें कोई इतना वो नहीं है, ठीक है। स्टॉप सीक्वेंस का देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ और जब भी अब मैं कोई कमांड देता हूँ, कोई प्रॉम्प्ट देता हूँ, जैसे अब मान लीजिए मैं प्रॉम्प्ट देता हूँ write a blog on social media, अब उसके बाद मुझे अपना ये स्टॉप सीक्वेंस जो है वो लिखना है, तो मैं ये लिख देता हूँ।
और क्लिक कर देता हूँ सबमिट पर। तो देखिए इसके बाद ये जो मेरा ब्लॉग है वो ब्लॉग आ जाता है। अब देखिए मैं आपको Pabbly Connect में चल के बताता हूँ कि हम कैसे इसका इस्तेमाल करने वाले हैं। तो मैं ये आ गया Pabbly Connect पर। देखिए वहाँ पर जितने मॉडल्स थे, राइट, यहाँ पर हमने वहाँ पर चूज़ किया था टेक्स्ट दा विंची, तो यहाँ पर हम इसी को चूज़ कर लेते हैं, या बाकी आप मॉडल को अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। बारी है प्रॉम्प्ट की। प्रॉम्प्ट यानी कि क्या इंस्ट्रक्शन देना चाहते हो, किस तरीके का कंटेंट जनरेट कराना चाहते हो। तो मैं लिख देता हूँ क्रिएट ब्लॉग ऑन टॉपिक और फिर मैं टॉपिक को यहाँ से चूज़ कर लूँगा। तो अब देखिए टॉपिक की खासियत ये है कि जो टॉपिक रहेगा अभी तो वो ये टॉपिक है, है ना, how to connect Microsoft Excel, पर ये बार बार बदलेगा ना टॉपिक, टॉपिक तो बार बार चेंज होगा, तो वो बदले हुए टॉपिक्स भी मेरे अपने आप यहाँ पर आ जाएं और आगे चल के उन पर भी ब्लॉग अपने आप क्रिएट हो जाए। जी हाँ, जब टॉपिक अपडेट हो, जब ब्लॉग क्रिएट हो जाए, इसके लिए मुझे यहाँ से मैपिंग करनी पड़ेगी। मैपिंग का मतलब सिंपल, जो ऊपर रिस्पॉन्स आ रहा था वही नीचे आ रहा है, देखिए आ रहा है। तो अब यहाँ से अपने टाइटल को चूज़ कर लीजिए। तो ये ऐसा करने से मैपिंग हो गया है, है ना, अभी आगे अपने आप काम करेगा। अब बारी है मैक्सिमम टोकन्स की, यानी लेंथ क्या होनी चाहिए, तो इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, अपने हिसाब से आप कर सकते हैं जो भी आप ब्लॉग की लेंथ रखना चाहते हैं। सैम्पलिंग टाइप मैं टेम्परेचर ही रख रहा हूँ, जो वैल्यू है सैम्पलिंग की वो मैं मीडियम रख रहा हूँ, क्योंकि टेम्परेचर होता है रैंडमनेस, तो मैं नहीं चाहता ज़्यादा हो ना कम हो, तो पॉइंट सेवन मीडियम हो जाता है। प्रेजेंस पेनाल्टी, फ्रीक्वेंसी पेनाल्टी मैं नहीं कर रहा हूँ, आप चाहें तो कर सकते हैं। स्टॉप सीक्वेंस हमने किया था और मैं अभी कर लेता हूँ, यही हमने स्टॉप सीक्वेंस चूज़ किया था, राइट। क्लिक करता हूँ save and send test request पर। तो ऐसा करने के बाद आप पाएंगे कि मैंने जो टॉपिक डाला था उस पर मेरा एक ब्लॉग अपने आप क्रिएट हो गया होगा। तो देखिए रिस्पॉन्स रिसीव्ड में ये ब्लॉग आ गया है, ये इसका कंटेंट है। If you are looking for a way to connect Microsoft Excel and Telegram application automatically then this blog is for you. और बाकी सब जो भी कंटेंट है वो आ गया है, यानी कि ब्लॉग क्रिएट हो गया है। अब अगली स्टेप क्या है, यार ब्लॉग तो क्रिएट हो गया पर उस ब्लॉग को कहीं अच्छे से सेव भी तो करना पड़ेगा। तो कहाँ सेव करेंगे, सेव करेंगे Google Docs में। तो यहाँ से चूज़ करेंगे Google Docs को, और सेव करने से पहले एक डॉक्यूमेंट क्रिएट करना पड़ेगा, क्योंकि उस डॉक्यूमेंट में ही तो सेव होगा। तो Google Docs को क्रिएट करेंगे और एक्शन इवेंट होगा क्रिएट अ ब्लैंक डॉक्यूमेंट। पहले ब्लैंक डॉक्यूमेंट बनाओ, फिर उसमें डेटा ऐड कर दो, फिर करो add new connection, connect with Google Docs. जिस भी अकाउंट के Google Docs को यूज़ करना चाहते हैं उसे यहाँ से चूज़ कर लीजिएगा और कंटिन्यू कर दीजिएगा। और यहाँ से बारी है डॉक्यूमेंट के नेम की। तो देखिए जब जब ब्लॉग, जब जब कंटेंट क्रिएट होता जाएगा तो जब जब एक नया डॉक्यूमेंट बनेगा तो उस डॉक्यूमेंट के को नाम क्या देना चाहते हो। तो मैं तो चाहता हूँ कि जो मेरा वीडियो का टाइटल हो, जिस भी वीडियो का, नए नए वीडियोस का, उसका नाम ही, उसका टाइटल ही डॉक्यूमेंट का नाम हो, जिससे मैं आसानी से फाइंड आउट कर सकूँ। तो इसलिए मैंने यहाँ से मैपिंग कर ली। क्लिक करता हूँ save and send test request पर।
तो ऐसा करने से आप पाओगे कि मेरा इसी नाम का जो एक डॉक्यूमेंट होगा मेरे Google Docs में बन गया होगा। तो चलिए चलकर देखते हैं। ये रहा Google Docs, Docs मैं रिफ्रेश करता हूँ और देखिए सबसे ऊपर आ गया है how to connect Microsoft Excel and Telegram application automatically, क्योंकि यही टाइटल दिया मैंने अभी, बट ये अभी ब्लैंक है। अब मैं क्या करूँगा, ये जो ब्लैंक है इसमें अपने जो डेटा मुझे मिला था, जो ब्लॉग का डेटा मिला था ऊपर, उसको ऐड कर दूंगा। तो उसको ऐड करने के लिए वापस जो एप्लीकेशन चूज़ करेंगे हम वो होगी Google Docs. एक्शन इवेंट होगा append a paragraph to a document. एक बार कनेक्शन कर चुके हैं तो वापस नहीं करना है, क्लिक करना है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पर और सेव कर देना है। ओके, डॉक्यूमेंट जो है उसकी आईडी मैप करनी है, नाम चूज़ नहीं करना है। नाम आ रहा है कि जो अगला ब्लॉग आएगा उसका नाम तो बदल जाएगा, तो इसलिए डॉक्यूमेंट आईडी को मैप करते हैं। डॉक्यूमेंट आईडी थर्ड नंबर पे सबसे नीचे मिल जाती है, सबसे नीचे स्क्रॉल करते हैं, ये रहा डॉक्यूमेंट आईडी। डॉक्यूमेंट आईडी को मैप कर लिया। बारी है इंसर्टेड टेक्स्ट की, तो टेक्स्ट हमें सेकंड स्टेप में मिला था तो इस सेकंड टेक्स्ट को मैप कर लिया, क्लिक किया save and send test request पर। तो आप पाएंगे कि यहाँ पर जो आपका ब्लॉग होगा वो यहाँ पर आ गया होगा। देखिए ब्लॉग आ गया आप ही के सामने, how to connect Microsoft Excel and Telegram application automatically, और ये पूरा ब्लॉग आ गया। लेंथ मैंने ह-, हज़ार चूज़ की थी तो उस हिसाब से आया है, आप देख लीजिए। आपको अगर ब-, बड़ा ब्लॉग चाहिए तो आप वो चूज़ कर लीजिएगा। तो अब ये हमारा ऑटोमेशन बन गया है। अब जब भी मेरे YouTube पर कोई नया वीडियो अपलोड होगा उसका एक ब्लॉग अपने आप जनरेट हो जाएगा और मेरा जो ये Google Docs है वहाँ पर सेव हो जाएगा। अब अगर आप भी इसी ऑटोमेशन को यूज़ करना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैं अपने YouTube वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, उस पर क्लिक करके आप इसे बड़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं।
हाँ तो दोस्तों, बस ये एप्लीकेशंस ही नहीं बल्कि ऐसी कई सारी एप्लीकेशंस हैं जिनको आप आपस में जोड़ सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। अब अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर लिख सकते हैं हमें forum dot Pabbly dot com पर। इसके अलावा अगर आप हमारी वेबसाइट विजिट करना चाहते हैं तो इस लिंक पर विजिट कर सकते हैं। और अगर आप ऑटोमेशन में क्या-क्या अपडेट्स आ रहे हैं, किस-किस तरीके के ऑटोमेशन से आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं, अपने बिजनेस की प्रोसेसेस को आसान बना सकते हैं, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो हमारे इस फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। I hope so आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा और अगर लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और कलीग्स के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.